देश में लोकसबत चुनाओं से पहले नेताओं की वार पलटवार का सिल्स लाल लगा तार जारी है ऐसे में बिजेपी कॉंग्रेस के मनिफेस्टों को लेकर हमलावर है अमरोहा में उत्तर प्रदेश के मुखी मंतरी योगी आदिदनात ने कॉंग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि पार्टी ने अपनी चुनाओं घोशना पत्र में देश में शरिया कानों लागू करने और जनता की सबपत्ति का बटवारा करने की मन्शा जाहिर की है सियम योगी ने मंगलवार कॉमरोहा में एक चुनाओं सभा को संबोधित करते हुए कहा कि कॉंग्रेस और उनके सयोगी दलों ने देश के साथ गद्दारी की है अब एक बार फिर गद्दारी करने के लिए अपने जूटे घोशना पत्र के साथ आपके पास आए हैं मुखी मंत्री ने आरोब लगाए कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र को देखे वा कहते हैं कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम शरिया कानून लागू कर देंगे आप बताओ या देश बाबा साहिब भीमराम बेटकर द्वरा बनाएगे सम्विधान से चलेगा या किसी शरियत से चलेगा आप भी सुनिए कॉंग्रेस ने 1970 में नारा दिया था गरीबी हटाओ का गरीबी हटाओ बैन और भायों गरीबी तो नहीं अटी हाँ एक परिवार को देश के संसादनों को लूटने की पूरी चूट मिल गई थी पूरी चूट मिल गई थी चाए वह परिवार दिल्ली में राओ चाए वह परिवार सेफाई का राओ यह लूटते थे अराजटा भेलाते थे और डॉक्टर मनमोन सिंग जी ने तो जब प्रधान मंत्री थे उस समय उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि देश के संसादनों पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है तो हमारा दलित कहा जाएगा पिछडा कहा जाएगा एक खडगवनसी कहा जाएगा पाल कहा जाएगा सेमी कहा जाएगा गरीब कहा जाएगा किसान कहा जाएगा माताएं और बहने कहा जाएगी नौजवान कहा जाएगे देश के अंदर कॉंग्रेस जाती के नाम पर छेटर के नाम पर भासा के नाम पर बांडती रही गरीब भूकों मरता रहा किसाना अत्मत्या करता रहा नौजवान प्लाइन करता रहा और एक कॉंग्रेसी और उनके सयोगी दलों को आज जो इंडी गड़ बंदन के रूप में आपके पास आए हैं बैन और भाईयों ये देश के साथ गद्द प्रहस को आप देखेंगे कहते हैं देश हमारी अगर सरकार बनी तो हम सर्या कानून लागु कर देंगे आप बताओ ये देश भावसाब भीमारां बेट कर करके द्वारा बनाए गए इस संविधान से चलेगा या किसी सरिया करेदान से चलेगा भारत संविधान से अपने घोसना पत्र में इस बात की चर्चा करते हैं कि हम बेक्तिकत कानॉन को लागू करेंगे है यानि सर्या कानून लागू करेंगे क्योंकि मोदी जी ने तीन तलाकी कुपर्था को रोग दिया पूरी तरह रोग लगा दी उस पर लगाम लगा दी और उसको कहते हैं कि हम फिर से बिक्तिकत कानून पुनर बाहाल करेंगे ये लोग सरीया कानून लागू करेंगे और कहते हैं कि हम लोग जनता की प्रॉपर्टी को हतिया करके ले करके उसके माध्यम से फिर उसका बंदर बांट करेंगे बैन और भाईयों क्या आप कॉंग्रेस और समाधवादी पार्टी को अपनी संपत्ति पर डखैती डालने की छूड़ देना चाहते हैं क्या अरे आपके बाप दादों में कमा करके संपत्ति रखी है देखो ना इन पेश्रमों की हालत एक तरफ आपकी संपत्ति पर इनकी कुद्रिष्टी है और दूसरी तरफ माफिया और अपरादियों को अपने गले का हार बना करके कैसे उनके नाम पर फपिया पढ़ रहे हैं यह अपने देखा होगा इनके हाल को देखा है ना कि देखा है ना ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया पब्लिक खबर फ्लाल के लिए इस खबर में बस इतना ही देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें अबने र अबस्क्राइब करें अपस्टने पाल के लिएपोर्टो रवा रिप्टार दोब च्क्ति immediate health, 666 फाल बड़ी में आर कि रेक लिए बाए्लिक खबरों के लिए हमार Catholic Church